मिडल इस्ट में टेंसन ओल टाइम हाई है लेबनान की राजदानी बैरूत में इस्तित हिजबुल्ला के मुख्याला पर हवाई हमला क्या गया IDF यानी इस्राइली डिफेंस फोर्स ने अपने सोसल मीडिया अकाउंट पर लिखा कि अब दुनिया को नसरल्ला से डरने की जरुत नहीं है वह आतंक नहीं फैला पाएगा IDF ने एक्स पर पोश्ट करते वे लिखा हसन नसरल्ला अब दुनिया को आतंक नहीं कर पाएगा मीडिया रिपोर्ट के मुताविक इसराइल के हिजबुल्ला प्रमोक नसरल्ला को निशाना बनाने के लिए यह हमला किया था नसरल्ला बैरूत में जिस बंकर में छिपा हुआ था आईडियेफ ने उस पर एक साथ 80 से ज्यादा बब बरसा है हमले के बाद मुख्याला के ध्वंस्त हिस्से से आग की उंची उंची लप्टे उठने लगी और धुएं का घुबार आस्मान में च्छा गया दस दिनों की जदो जहद के बाद इस हमले में हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला और उसकी बेटी जैनब नसरल्ला की मोत हो गई नसरल्ला के मरने के बाद संगठन की 70 प्रतिशत सेने सक्तिया खत्म हो गई हारांकि अभी एरान समर्थित हिजबुल्ला ने नस्रल्ला के मारे जाने की पुष्टी भी नहीं की है इस एर श्ट्राइक में 6 लोगों की मौत हो गई इसराइल और हिजबुल्ला के बीच एक साल से जारी लड़ाई ने सितंबर मद्य में जोर पकड़ा था इस दोरान इसराइल से टकराओं में अब तक हिजबुल्ला के 20 कमांडर धेर हो चुके हैं या टॉप लीडर्शीप का कुल 45 में प्रतिशत है इनमें संगठन के हैड नस्रल्ला और एयर चीफ का नाम प्रमुख है हिजबुल्ला चीफ को मारे जाने के बाद इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई को सुरक्षितिस्तान पर रखा गया है वह इसराइल भी अलट पर है दिल्चरस बात ये है कि इसराइल ने हिजबुल्ला के जिन शीर्स लड़ाकों को मारा है उन सब की हत्या एक पैटन में एक ही तरह की गई है इसराइल पहले खूफिया एजनसी के जड़िये जानकारी जुटाया और फिर सम्मदित ठिकानों कर इस्ट्राइक कर दी सेख हसन नसरल्ला लेबनान के चर्चित सिया धर्मगुरू और चरमपंथी संग्टन हेजबुल्ला का सर्वे सर्वा था नसरल्ला 1922 से इरान समर्थित संग्टन हेजबुल्ला का चीफ था जब उसे यह जिम्मदारी मिली तब वह महज 32 साल का था साल 1960 में पैदा हुए नसरल्ला बैरूत के बुर्ज हमोद इलाके में पला बड़ा शेक हसन नसरल्ला के पिता अब्दुलकरीम एक छोटी दुकान चलाय करते थे नसरल्ला नो भाई बैनों में सबसे बड़ा था नसरल्ला संग्टन के फाउंडिंग मेंबर्स में से एक था एक रिपोर्ट के मताविक जब साल 1975 में लेबनान में अमाल मुव्मेंट शुरू हुआ उस वक्ट सयद हसन नसरल्ला ने इस चरमपनति ग्रुप को जोईन किया साल 1982 में जब इसराइल ने लेबनों पर हमला बोला तो एक नया संग्टन इसलामी अमाल सामने आया जिसे इरानी गार्स ने सपोर्ट किया और बाद में यही हिजबुल्ला बन गया साल 1985 में हिजबुल्ला ने आधिकारिक तोर पर अपना घूशन पत्र जारी किया जिसमें अमेरिका और सोवियत यूनियन को अपना सबसे बड़ा दुश्मन करा दिया हसन नसरला संग्ठन के लिए रिकूटमेंट मिसे लेकर ट्रेनिंग का काम देखने लगा और साल 1982 में जब अबास अलमुस्वी की मौत हुई तो उसने इस ग्रुप की कमान समाल ली हिजबुल्ला और इसराइल क्यों भीड़े ये भी हम आपको बता देते हैं हिजबुल्ला लेबनान का एक अर्दिशनिक संग्टन है इसकी इस्तापना नागरी की युद्ध के दोरान हुई थी 2006 में आखरी बार इसराइल और हिजबुल्ला में लड़ाई हुई थी इसके बाद दोनों शांत थे लेकिन पिछले एक साल से हिजबुल्ला लगातार इसराइल पर निशाना साधरा था इस साल के सितंबर में दोनों के बीच लड़ाई में तेजी आ गई हिजबुला के कई लड़ा के पेजर अटेक में मारे जाने लगे आरोप इसराइल पर लगा इसके बाद हिजबुला ने इसराइल पर रोकेट दाग दिया इसराइल इसके बाद से ही हिजबुला को निशाने पर ले रखा था शुक्रुआर को स्युक्त राष्ट संग के बेंजामीन नेत्यनाहु ने हिजबुल्ला को आतंकी संगठन बताया और कहा कि उसे जब तक समाप्द नहीं कर देंगे तब तक शांत नहीं बेटेंगे इस्राइल के मताबिक हिजबुल्ला के पास 150 रोकेट हैं जिससे उसे खत्रा है इस्राइल के लिए ये बड़ी कामियाबी क्यों हैं तो आपको बता दें कि हसन नस्रल्ला से पहले हिजबुल्ला का चीफ अबास अल मुसावी था मुसावी को भी इस्राइल ने 1992 में एक एर श्ट्राइक में मार डाला था जिसके बाद सत्ता हसन नस्रल्ला को मिली अब नस्रल्ला का मारा जाना इस्राइली सेना के लिए एक पड़ी कामियाबी है क्योंकि पिछले एक साल से गाजा का युद भी चल रहा है इस्राइली पियम जो मान कर चल रहे थे कि यह युद कुछी दिनों में खत्म हो जाएगा वै एक साल से ज्यादा समय से चलता रहा ऐसे में हिजबुल्ला चीफ को मार कर वै अपनी पड़ी कामियाबी के रूप में दिखा सकते हैं इसके अलावा वै बार बार कहते रहे हैं इस्राइल हिजबुल्ला से इसलिए लड़ रहा है क्योंकि वै उत्तरी इस्राइल के लोगों को उनके घरों में वापस भीजना चाते हैं इस्राइली सेना ने बताया कि नसरल्ला को मारने के लिए जो आपरेशन चलाया गया था उसे न्यू आडर नाम दिया गया था बैरूत पर हमले के दोरान इस्राइल की रक्षा मंतरी योग एलेंट और एडिएफ के चीफ आफ स्टाप कमांड सेंटर से आपरेशन पर नजर बनाए गये थे इस्राइल ने दो महिने के भीतर हिजबुल्ला की पूरी लिडर्शिप को खत्म कर दिया इस्राइल ने 30 जुलाई को लेबनान पर एक एरेश ट्राइक में हिजबुल्ला के दूसरे सबसे सीनियर लिडर फुआज सुकर को मार गिरा था इसके ठीक अगले दिन 31 जुलाई को इरान पर हमला कर हमाज सीफ इसमाईल ग्यानिहे को भी मार गिरा था अब हिजबुल्ला की लेडर्शिप में कोई सीरे नेता नहीं बचा है वहीं हमाज की लेडर्शिप में सिर्फ यामव्या, सिन्वार, जीवित है जो गाजा में मुझूद है आपको हमारी ये खबर कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं लेकिन उससे पहले आपको लाइक, शेर और कमेंट करना जरूरी है साथ ही अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब भी करें फिलाल मुझे दीजिए इजाजत, नई खबर के साथ फिर मिलते हैं नमस्कार